Welcome to ojasstudy. देखेंगे दिल्ली सल्तनत यानी कि सल्तनत काल। सल्तनत काल में क्या क्या इंपॉर्टेंट है, सभी क्वेश्चंस यहाँ से जितने भी क्वेश्चंस SSC में पूछे जाते हैं या फिर जितने भी वनडे एग्जाम में पूछे जाते हैं सबको कवर करेंगे और डीप में भी देखेंगे, लेकिन इतना भी डीप में नहीं कि पीएचडी करने पड़े, ठीक है। सिविल सर्विसेज के लिए नहीं है, आप अगर सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो सफिशियंट है, इतनी इन्फॉर्मेशन रखनी चाहिए। देखिए हमने देखा था इससे पहले अरबों का आक्रमण, जब अरबों ने आक्रमण किया तो सबसे पहले सफल आक्रमण अरबों का था, किसने किया था? मोहम्मद बिन कासिम ने किया था। कहाँ किया था? सिंध प्रांत में किया था और सफलतापूर्वक। उस समय राजा कौन थे? दाहिर थे। इसके बाद मोहम्मद गजनवी आता है। मोहम्मद गजनवी कई बार आक्रमण करता है, सत्रह बार आक्रमण करता है, जिसमें लूटपाट करता है। और सोमनाथ के मंदिर का आक्रमण जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो बार बार पूछा जाता है, जो एक हज़ार पच्चीस में हुआ था। इसके बाद वो चला जाता है एक हज़ार सत्ताईस में लास्ट आक्रमण करता है और चला जाता है, मर जाता है। इसके बाद मोहम्मद gori आता है, जो गजनी के पास ही गोर जगह है, गोर से आता है और वो भी लगभग पांच युद्ध करता है, यहाँ पे पांच बार लड़ाई करता है, जिसमें दूसरी लड़ाई थी, यहाँ कह सकते हैं माउंट आबू की लड़ाई या फिर पाटन की लड़ाई, जो भी कह सकते हैं। कभी-कभी इतिहास में दिखाता है कि यहाँ पाटन है गुजरात में, यहाँ पे, और यहाँ दिखाता है माउंट आबू। और लेकिन ये जो थे भीमसेन सेकंड, ये यहाँ से यहाँ तक थे। तो भीम सेकंड से होता है युद्ध और भीम सेकंड जो है इसको हरा देते हैं, gori चला जाता है। फिर आता है तो तराइन का प्रथम युद्ध होता है। तराइन का प्रथम युद्ध जो है पृथ्वीराज चौहान से होता है। पृथ्वीराज चौहान उसको बैट बैट मार करके भगा देते हैं। तो उस तरह से बैट से आपने डेट याद कर लिया था निमोनिक मेथड से। अब निमोनिक मेथड से जो आप बनाते हैं, यहाँ पे मैंने मेजर सिस्टम के सारे कोड लिख दिया है, आप यहाँ देख सकते हैं। तो पृथ्वीराज चौहान कैसे हराए आपने, कैसे हराया उन्होंने? बैट बैट मार के। तो देखिए बी का नाइन, ए का कुछ नहीं, टी का वन, आप आगे लगा देंगे ग्यारह। ग्यारह सौ इक्यानवे में पृथ्वीराज चौहान से तराइन का युद्ध हुआ और तराइन के युद्ध में हार गया, चला गया। फिर एक साल बाद आता है, यानी ग्यारह सौ बानवे में आता है और पृथ्वीराज चौहान को हरा देता है तराइन के द्वितीय युद्ध में। तो जैसे ये हार जाते हैं, इसके बाद चूंकि इनको बुलाने वाला जयचंद था gori को, तो gori को भी, gori जो है जयचंद को चंदावर के युद्ध में हरा देता है। और कैसे याद किया था हमने सन, चंदा सा बर पा करके लोग क्या करते हैं, उनके पैरों की पूजा करते हैं। तो पैर आपने किया था याद कि पैर की पूजा करते हैं। देखिए पी का होगा नाइन, ए आई का कुछ नहीं, आर का होगा चार, आगे ग्यारह लगा देंगे तो ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में चंदावर का युद्ध होता है। इसके बाद ये चला जाता है, चला जाता है। इसके बाद क्या करता है, ये जो कुतुबुद्दीन ऐबक होता है, कुतुबुद्दीन ऐबक जो है उसका गुलाम होता है, सिपा सालार होता है, सेनापति होता है। एक तरह से ये गुलाम कैसे हुआ करते थे, आ, क्या होता था कि वो लोग जो राज करते थे, वो लोग कहीं भी कहीं से किसी को गुलाम को खरीद लिया, कुछ पैसे देकर खरीद लिया, अपनी सेना में रख लिया या फिर इस तरह से, तो इस तरह से गुलाम हुआ करते थे। तो कुतुबुद्दीन इसका बहुत ही वफादार था gori का। और gori ने कहा कि अच्छा ठीक है मैं जा रहा हूँ। ये बारह सौ छः ईस्वी में गया और वहाँ पे ही मर गया। और जब मर गया तो कुतुबुद्दीन ऐबक को कहा कि तू राज करना। कुतुबुद्दीन जो है यहाँ से इस तरह से लगने वाला जो है पाकिस्तान, पाकिस्तान में लाहौर पे लाहौर में अपनी राजधानी बनाया और यहीं पे शासन करना शुरू कर दिया और यहीं पर इसकी मृत्यु हुई। लेकिन जब इसका दामाद हुआ iltutamish, तो iltutamish ने यहाँ से राजधानी को ट्रांसफर करके दिल्ली लाया और दिल्ली लाया और यहाँ पे इसने सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला पहला पहला गुलाम बना। तो ये गुलाम था, ये भी ये भी गुलाम ही था, क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम iltutamish था, गुलाम भी था और दामाद भी था, तो ये भी उसका गुलाम ही था। तो देखिए ये ये जो है iltutamish गुलाम वंश में सबसे पहले सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला यही व्यक्ति था। तो इस तरह से क्वेश्चन बन जाता है, कहीं कहीं दे देता है कुतुबुद्दीन ऐबक था, लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक सुल्तान की उपाधि नहीं धारण किया था, iltutamish ने धारण किया था सबसे पहले। तो देखिए इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे, पहले इसको एक बार देख लेते हैं। सल्तनत काल में हमें यहाँ पे पांच वंश हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इसके बाद ही शुरू हो जाता है बाबर का आक्रमण 1526 में, और बाबर का मुगलिया सल्तनत शुरू हो जाती है, आज़ादी तक रहती है। अब देखिए ये गुलाम वंश, गुलाम वंश की स्थापना हुई थी 1206 से उन्नीस सौ बारह सौ छह से नब्बे के बीच में। खिलजी वंश की स्थापना 1290 से 1320 के बीच में चला। तुगलक वंश 1320 से 1414 के बीच में चला। सैयद वंश 1414 से 1451 के बीच में चला। लोदी वंश 1451 से 1526, इसके बाद मुगल आ जाता है। तो देखिए इन सबको डेट को मैं अभी याद करा दूंगा, लेकिन पहले एक बार इसको जल्द से जल्द देख लेते हैं। पहले हम चर्चा करेंगे गुलाम वंश की, एक एक करके सबकी सबको देखेंगे, लेकिन इनको अलग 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 पार्ट में देखेंगे। पहले हम गुलाम वंश, क्योंकि गुलाम वंश एक यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, तो गुलाम वंश के बारे में देखते हैं। गुलाम वंश शुरू करते हैं। गुलाम वंश की शुरुआत कहाँ से होती है? कुतुबुद्दीन ऐबक जो है gori का गुलाम होता है और gori कहता है जाओ तुम राज करो। gori आता है, लाहौर को अपनी राजधानी बना लेता है, यहाँ पर राज करना शुरू कर देता है 1206 में। 1206 में राज करने शुरू कर देता है, तो कुछ रिफॉर्म लाता है, कुछ सुधार करता है, कुछ चीज़ें अच्छे करता है, तो उन सब के बारे में भी चर्चा करेंगे जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। इसके बाद थोड़ा सा बस एक बार हम इसको एट ए ग्लांस एक बार में देख लेते हैं। इसका बेटा जैसे ही 1210, चार साल के बाद ये कुतुबुद्दीन ऐबक जो है घोड़ों घोड़े से चौगान खेल रहा था। चौगान यानी कि जो पोलो होता है, पोलो खेल रहा था, और पोलो खेलते समय उसको चौगान कहते हैं, उस समय चौगान कहा जाता था। तो चौगान खेलते समय घोड़े से गिर गया या मर गया। इसके बाद इसका बेटा जो है आराम शाह बनता है, वहाँ का आ, सुल्तान बनता है। आराम शाह उसकी गद्दी बैठता है। आराम शाह क्या करता है, निकम्मा होता है, किसी काम का नहीं होता है। iltutamish जो उसका गुलाम था, कुतुबुद्दीन का गुलाम था और दामाद भी था, ये जो है आराम शाह को मार देता है और 1210 में 1210 में गद्दी पे खुद बैठ जाता है। और ये गद्दी पे जब बैठता है तो लाहौर से अपनी राजधानी को दिल्ली स्थानांतरित कर देता है। इसके बाद ये लगभग ये 1232 तक बना रहता है। इसके बाद इसका बेटा जब ये मर जाता है तो इसका बेटा रुकनुद्दीन फिरोज बैठता है। रुकनुद्दीन फिरोज बिल्कुल ही ऐसे ही था, मतलब अंटू पंटू टाइप का था, किसी काम का नहीं था। देखा इसकी बेटी थी रजिया, iltutamish की बेटी रजिया थी। रजिया ने देखा कि भाई जो है किसी काम का नहीं, ये तो बाप की बनी बनाई सारी मेहनत और इज्जत बेकार कर रहा है, खराब कर रहा है। तो इसने कहा कि तुम हटो, मुझे बैठने दो। तो इसने क्या किया, रजिया खुद वहाँ पे बैठ गई। 1236 से 1240, चार साल बैठी, चार साल राज करी। ये बहुत अच्छा राज कर रही थी। लेकिन हुआ क्या कि उस समय क्या था, उस समय आज भी देख लीजिए कि अगर औरतें कहीं अच्छा सैलरी पा रहे हैं, अगर घर घर में बात होती है, अगर अच्छे, अगर हस्बैंड की थोड़ी सी सैलरी कम है या फिर अच्छे पोस्ट पे नहीं है और वाइफ उनकी अच्छे पोस्ट पे अच्छी खासी सैलरी पा रही है, तो जलन होती है, द्वेष की भावना उत्पन्न हो जाती है। इसी तरह से ये रुकनुद्दीन फिरोज ये जल रहा था, साथ ही साथ इसका जो हस्बैंड था रजिया का वो भी जल रहा था, और ये दोनों मिल करके रुकनुद्दीन यानी रजिया का भाई और उसका हस्बैंड मिल करके षड्यंत्र करते हैं। षड्यंत्र इतना खतरनाक करते हैं कि इसको भागना पड़ता है चार साल के बाद राज छोड़ करके भाग जाती है, फिर बाद में उधर ही मरवा देते हैं इसको। इसके बाद अब देखिए जो iltutamish था एक काम करता है कि एक चहलगानी प्रथा शुरू करता है, चहलगानी बनाता है। चहलगानी जो है चालीस लोगों का ग्रुप होता है, वो चालीस लोगों का ग्रुप जो है इसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। अब चहलगानी का मतलब समझ लीजिए सेम वैसे ही जैसे इस समय मोदी जी को मिल करके जेड प्लस सिक्योरिटी देते हैं, या फिर आपने देखा होगा कंगना रनावत को मुंह उठाकर कुछ भी बोल देती है, उसको वाई प्लस की जेड प्लस की सिक्योरिटी उसको मिल जाती है। तो इसी तरह से वो सिक्योरिटी के लिए कुछ रखा था, चालीस लोगों का ग्रुप था। तो iltutamish ने चहलगानी शुरुआत की और चहलगानी जो है इसकी रक्षा करते थे। लेकिन देखा कि रजिया रजिया भग गई और रजिया को इसके पति और इसके भाई ने ही मरवा दिया। यहाँ पे कोई खास नहीं था। इन लोगों ने इसके जो चालीस लोग थे, iltutamish के चालीस लोग थे, इन्हीं में से चालीसों में से एक मुइजुद्दीन था जिसका नाम था मुइजुद्दीन बहराम। इसने क्या किया, इसको मार करके, इसके बेटे को मार करके यहाँ पे बैठ गया। अब क्या हुआ, ये बैठ गया, लेकिन इतना भोग विलास में लिप्त था कि ऐसे ही लिप्त रहा और इसको मार करके उन्हीं चालीस में से एक दूसरा निकला अलाउद्दीन मसूद, इसने इसको मार दिया और ये भी बैठ गया और ये भी उसी की तरफ फॉलो करने लगा, बस भोग विलास में लिप्त था। बस एक और निकला नसीरुद्दीन, ये भी उठा तो इसको अलाउद्दीन को मार दिया और वो बैठ गया। अब क्या हुआ, ये तीनों थे लगभग 1240 से पैंसठ, पच्चीस साल तक खूब राज किया, खूब ऐश किया। इसके बाद इन्हीं में से एक और निकला जो गयासुद गियासुद्दीन बलबन था। बलबन ने बलबन ने क्या किया, इसको मरवा दिया, नसीरुद्दीन को मार दिया और मारने के बाद गद्दी पे बैठ गया। और जब ये गद्दी पे बैठा तो बहुत चालाक था। इसने क्या किया, देख लिया कि ये तीन बार से तो यही हो रहा है कि जैसे एक चालीसा में से जो चालीसा है, मतलब चालीस लोग बैठे हैं, चालीसों इन्हीं चालीस में से जो बैठ रहा है वो उसको पीछे वाले मार दे रहे हैं, जो बैठ रहा है उसके पीछे वाले मार दे रहे हैं। तो इसने क्या किया, बलबन ने क्या किया, ये क्या किया कि सबसे पहले जैसे ही गद्दी पे बैठा, इन चालीस में से जो बचे थे अपने को छोड़ करके जो भी बच गए थे सबको कलम करवा दिया। इसके बाद क्या हुआ कि बलबन बारह सौ पैंसठ से बारह सौ अट्ठासी ईस्वी तक राज किया। ये बलबन क्या करता था कि बलबन जाता था अपने राज में घूमता था, देखता था कि अरे यार ये तो 25 साल में बहुत कुछ बदल गया, कोई डर नहीं, कोई माहौल नहीं, अगर सुल्तान आ रहा है तो आने दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। पहले क्या होता था कि सुल्तान आ रहे हैं तो लोग रास्ता छोड़ करके हट जाते थे, लेकिन यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ता था। तो बलबन ने शुरू किया एक प्रथा, फारसी को इंट्रोड्यूस किया, फारसी कल्चर, जो यहाँ से पर्सियन था, पर्सियन जो फारसी ईरान उरान का था फारस, तो इसने फारसी कल्चर अपनाने वाला पहला सुल्तान बना। तो ये फारसी कल्चर अपनाया बलबन ने। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। इसके बाद सजदा और पैबोस को सिस्टम को अपनाया। सजदा का मतलब ऐसे दंडवत प्रणाम करो, छू लेट करके, पूरा लेट करके उसके पैरों में गिर करके, और और पैबोस का मतलब उसके पैरों को चूमो अगर कुछ कहना है तो। तो इस तरह से हमने थोड़ा जल्दी जल्दी देख रहे हैं, इसके इसको डिटेल में भी देखेंगे। इसके बाद बलबन के समय में लास्ट में बारह सौ अट्ठासी के करीब में मंगोलों का आक्रमण होने लगता है और मंगोल क्या करते हैं, बलबन को मार देते हैं। अब मंगोल कौन थे? मंगोल वही जैसे डैनी आपने देखा होगा फिल्म फिल्म में बहुत सारी फिल्में देखे होंगे आप, तो डैनी जैसे छोटी छोटी आंखें वाले, तो इधर से आते हैं मंगोल और मंगोलिया जो आकर के मंगोल आकर के इधर बलबन को मार देते हैं, उसके बेटे को भी मार देते हैं। इस तरह से बलबन का काम खत्म हो जाता है। इसके बाद जो बचे रहते हैं कैकुबाद और कैमुर कैमुर्गा, इस तरह से करके दो लोग बैठे होते हैं, दो साल में ये लोग भी खत्म हो जाते हैं। लेकिन इनको खत्म करने वाला यही है खिलजी। खिलजी आकर के इन लोगों को खत्म कर देता है। कुछ और जो छोटी आंखों वाले वही मंगोल होते हैं उनको खत्म कर देता है। फिर यहाँ से शुरू हो जाता है खिलजी वंश। तो हमने एक समय में एक ही बार में जल्द से जल्द इसको देख लिया। अब वन बाय वन कहाँ से क्या क्वेश्चन बनता है और किन्हों किसने क्या काम किया वहां से देखेंगे। देखिए यहाँ पर जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ इससे कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक से क्वेश्चन बनते हैं, iltutamish बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से rajiya sultan इंपॉर्टेंट है और यहाँ से बलबन। तो टोटल यहाँ से चार हैं जो चार बहुत ही इंपॉर्टेंट है और चारों के काम को हम बारीकी से देखेंगे और यहीं से क्वेश्चन पूछते हैं। ये कभी नहीं पूछा जाएगा कि ये कब बैठा। हाँ, रजिया का पूछा गया है कि बारह सौ छत्तीस में बैठी थी, ये कब दिल्ली के गद्दी पर बैठी थी। और rajiya sultan जो थी भारत की पहली महिला थी, चाहे मुस्लिम शासिका कहिए चाहे भारत की पहली महिला थी जो दिल्ली के सल्तनत दिल्ली की गद्दी पर बैठी। तो ये भी कई बार क्वेश्चन पूछ लिया है। तो इस तरह से हम थोड़ा देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है कुतुबुद्दीन ऐबक, ये बैठा बारह सौ छह से बारह सौ दस। कोई सबको याद रहेगा कि जैसे ही बारह सौ छह में gori का gori की मृत्यु हुई तो ये बैठा और चार ही साल तक रहा। कैसे मरा? घोड़े से गिर करके मर गया चौगान खेलते समय। कई बार पूछा है कि वह कौन सा शासक था, गुलाम वंश का वह कौन सा शासन था, शासक था जो घोड़े से गिरकर मर गया? तो यही मर गया, कुतुबुद्दीन ऐबक मर गया। अब कुछ खास चीजें जो क्वेश्चन बनते हैं, देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक ने मलिक की उपाधि धारण की, यानी कि मलिक की टाइटल, उसको मलिक कहना अच्छा लगता था। जैसे होता है ना गांव में अभी क्या करते हैं बच्चे, बच्चे छोटे छोटे बच्चे जो होते हैं अभी पाँच सात आठ साल तक के बच्चे अगर देखते हैं टीवी, किसी हीरो को देख लिया, ठीक है, तो उसी का नाम रख लेंगे, या फिर कोई कार्टून देखा उसमें जो अच्छा लगा उसी का नाम रख लेंगे। इसी तरह से ये क्या किया, कुतुबुद्दीन ने मलिक की उपाधि धारण किया, सिपा सलार की उपाधि धारण किया था जो खुद धारण किया था। इसके बाद जनता लोगों, जनता ने यानी जो जनता जनार्दन होती है जो निकलते थे लोगों ने क्या किया, इसको लाख बख्श की उपाधि दिया। अब लाख बख्श की उपाधि क्यों दिया? ये क्या करता था, जब आ, निकलता था अपने राज्य में तो देखता था अगर कोई दीन दुखी है, किसी पे दया तरस आ जाती थी तो उसको लाखों सरफियां दान दे देता था, इसीलिए इसको लाख बख्श कहते थे। बख्शिश देता था यानी लाख बख्श, ठीक है, लाखों की बख्शिश दे देता था, तो लाख बख्श इसको जनता ने कहा।
कई बार पूछा गया है कि लाख बख्श दिल्ली सल्तनत के किस राजा को चाहे किसको कहा जाता था, तो ये कहा जाता था कुतुबुद्दीन ऐबक को। नेक्स्ट है, ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कुतुब मीनार इसने बनवाया था जो कि दिल्ली में है, और ढाई दिन का झोपड़ा कल ही डिस्कस किया था हमने जो कि अजमेर में बनवाया था। इसके बाद कुतुब उल इस्लाम मस्जिद बनवाया, जो ये पहले है दिल्ली में बनाई गई सबसे पहली मस्जिद, कह सकते हैं कि दिल्ली सल्तनत की सबसे पहली मस्जिद ये है कुतुब उल इस्लाम मस्जिद, जो कि दिल्ली में बनवाई गई और ये कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। फिर अब ये लास्ट है जो कि बार बार कई बार पूछ लिया है SSC में कि चौगान खेलते समय इसकी मृत्यु हो गई घोड़े से गिरने के बाद। तो इस तरह से हमने कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में कंप्लीट कर लिया। इसका बेटा आराम से आता है दस में और बैठता है, तो बैठने के बाद क्या करता है, इसी कुतुबुद्दीन का दामाद iltutamish इसको मार देता है और मारने के बाद ये खुद गद्दी पे 1210 में बैठ जाता है और 1232 तक रहता है। अब iltutamish के बारे में देखते हैं। iltutamish से जो क्वेश्चन बनते हैं यहाँ पर मैंने लिख दिया है। पहला क्वेश्चन बनता है कि चहलगानी की शुरुआत किसने की, चाहे चहलगानी किसने बनाया, तो चहलगानी यानी कि 40 लोगों का ग्रुप जो सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहे थे iltutamish को, इसने बनाया, तो iltutamish ने बनाया था, आप इसे याद रखेंगे। अब देखिए कई बार क्वेश्चन पूछा गया कि दिल्ली सल्तनत का प्रथम सुल्तान कौन था, तो प्रथम सुल्तान जो है iltutamish था, कुतुबुद्दीन ऐबक मत कहिएगा। कुतुबुद्दीन ऐबक जो है गुलाम वंश की स्थापना किया था, न कि सुल्तान था। अब देखिए मतलब प्रथम सुल्तान नहीं था। नेक्स्ट है सुल्तान गढ़ी की स्थापना किया जो दिल्ली में करा है, मेहरौली है, मेहरौली में किया है और बेटे के याद में, अपने बेटे के याद में किया था। नेक्स्ट और है, इसने दो सिक्के चलाए थे, एक जो है चांदी का और एक तांबा का। इनका नाम अलग अलग रखा था, कैसे याद रखेंगे, जो चांदी का सिक्का था उसका नाम था तनका और जो तांबा का सिक्का था उसका नाम रखा था जीतल। याद कैसे रखेंगे, चांदी जो है चमकती है, चमका तनका, तनका याद रख पाएंगे। तांबा, जैसे तांबा और पीतल दोनों एक साथ नाम आते, तांबा पीतल, तो तांबा का नाम था जीतल, पीतल से जीतल पकड़ लेंगे, तो इस तरह से याद कर पाएंगे। इसके बाद एक चीज और ध्यान दीजिएगा कि गुलाम वंश या मामलुक वंश क्या होता है। मामलुक का मतलब ही क्या होता है, मामलुक का अर्थ होता है कि गुलाम ही होता है। मामलुक का अर्थ जो है तुर्की भाषा में गुलाम होता है। बस आप देखते हैं iltutamish के बाद इसका बेटा बैठता है और बेटा निकम्मा होता है। इसके बाद रजिया बैठती है। रजिया के बारे में क्या क्या क्वेश्चन बनते हैं उसको देखते हैं। देखिए रजिया से जो क्वेश्चन बनते हैं ये इसी तरह से बनते हैं कि रजिया दिल्ली के सिंहासन पे चाहे दिल्ली की गद्दी पे कब बैठी, तो ये बैठी थी बारह सौ छत्तीस ईस्वी में। याद कैसे रखेंगे कि देखिए औरतें क्या होती हैं, मुस्लिम मुस्लिम में औरतें जो हैं किसी मस्जिद में जा करके नमाज अदा नहीं करती हैं, तो नमाज ही याद रखिएगा कि चूंकि उसने क्या किया था, गद्दी पे बैठी थी, गद्दी पे तो कोई बैठी नहीं थी लेडीज, तो गद्दी बैठा था तो एक्सेप्शन ही किया था। इसी तरह से नमाज अदा करा तो एक्सेप्शन ही मान लीजिए। तो रजिया ने क्या किया था, नमाज अदा किया था, तो जब बैठी थी तो नमाज अदा किया था। इस तरह से याद रखेंगे कि जब रजिया गद्दी बैठी तो नमाज अदा की थी। तो नमाज का देखिए एन का होगा, टू, यहाँ पे मैंने कोड लिख दिया है, ए का कुछ नहीं, एम का होगा थ्री और ए का कुछ नहीं, फिर जे का होगा सिक्स, आगे केवल वन लगा देंगे तो ये हो गया बारह सौ छत्तीस। बारह सौ छत्तीस में बैठी और चार साल के लिए बैठी थी। इसके बाद इसके साथ कंस्पिरेसी की गई, षड्यंत्र रचा गया और इसको मजबूरन यहाँ से चार साल के बाद ही, यानी कि यहाँ पे चालीस में यहाँ से इसको भागना पड़ा। और जब चालीस में भाग गई तो भागी भागी रही, फिर खोज के इधर उधर से कहीं से मरवा दिया अड़तालीस में, अड़तालीस में इसको मरवा दिया गया। इसके पति अल्दुनिया करके हैं, अल्दुनिया ने और इसका जो भाई था रुकुनुद्दीन फिरोज, दोनों मिलकर के मरवा दिए। अब देखिए इससे जो क्वेश्चन बनता है, बार बार क्वेश्चन बनता है कि पर्दा की जगह, ये जो पर्दा नहीं करती थी, इससे लोग और ज़्यादा चीड़ते थे, खफा होते थे, होंगे ही क्योंकि लेडीज़ का कहाँ से सब लोग विरोध करते हैं, आज भी करते हैं तो पहले भी करते थे। तो पर्दा की जगह कुआ, कुआ करती थी, कूपा यानी ताज पहनती थी और टोपी या फिर टोपी लगाती थी। आपने इमेज देखे होंगे, देख लीजिए, यहाँ पे लगा देता हूँ। नेक्स्ट और क्या करती थी, कूला करती थी, कूला यूज करती थी यानी कोट पहनती थी, ठीक है। वो नहीं जैसे वो और इस समय पहनती हैं लोग बुर्का उर्का ये सब नहीं करती थी, वो ताज पहनती थी यानी कि जिसे कुआ कहते थे और कुला कहते थे यानी कि कोट पहनती थी, जो राजा लोग पहनते हैं वैसा पहनती थी। इसने तीन सिक्के चलाए थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ लेता है कि iltutamish की बेटी इस सिक्के को किसने चलाया था, या फिर दिल्ली सल्तनत की महारानी किसने चलाया था, न्याय की रानी इस सिक्के को किसने चलाया था। तो इसने तीन सिक्के चलाया था, एक चलाई थी iltutamish की बेटी, ये तो याद ही रहेगा क्योंकि iltutamish की बेटी थी ये। नेक्स्ट चलाई थी दिल्ली सल्तनत की महारानी, तो दिल्ली सल्तनत की महारानी भी थी। और एक और चलाई थी न्याय की रानी, तो न्याय करती थी, न्याय की रानी थी, ठीक है। तो इस तरह से इस पर क्वेश्चन बन जाते हैं यही कि rajiya sultan दिल्ली की गद्दी पे कब बैठी और ये क्या यूज करती थी, कुआ क्या है, कुआ को क्या कहते हैं, कूला को क्या कहते हैं। तो कुआ जो है ताज होता था और कूला जो होता है कोट होता है जो राजा लोग पहनते थे, इस तरह से। इसके बाद कौन कौन से सिक्के चलाई, चाहिए कोई एक सिक्के का नाम दे देगा, चाहे चार सिक्के दे देगी, किसमें से कौन नहीं चलाई, तो उस तरह से क्वेश्चन बनेगा बस। इसके बाद अब यहाँ से रजिया का खत्म हो गया। ये तीनों क्या करते हैं, तीनों बैठते हैं, पच्चीस साल तक मौज मस्ती करते हैं। इनको इन्हीं में से जो चाल चहलगानी होते हैं, चहलगानी में बलबन उसी में से होता है। बलबन क्या करता है, बैठता है, फिर नसीरुद्दीन को मार देता है। ये ऐसे ही एक दूसरे को मारते रहते हैं। और जब बलबन बैठता है बारह सौ पैंसठ में से बारह सौ अट्ठासी तक रहता है। इसके बारे में देखते हैं, यहाँ से क्वेश्चन क्या क्या बनते हैं, इसके बारे में पूरी डिटेल देखते हैं। जब देखिए ये बलबन बैठता है बारह सौ पैंसठ ईस्वी में गद्दी पे, तो सबसे पहले क्या करता है, नसरुद्दीन को मार करके ही बैठता है। और मार करके बैठता है तो वो जानता है कि मुइजुद्दीन को मारा अलाउद्दीन, और कौन है मार रहे हैं, चहलगानी ही मार रहे हैं। जो चहलगानी थे, इन चहलगानी ग्रुप के मेंबर्स ही मार करके एक दूसरे को बैठ रहे हैं, अय्यासी कर रहे हैं। तो पच्चीस साल तो इन लोगों ने अय्यासी में गुजार दिया। तो बलबन ने जब नसीरुद्दीन को मारा तो मारने के बाद देखा कि हमें क्या चेंजेस करना चाहिए, देख लिया कि तीन स्टेप में तो ऐसा ही हुआ है तो मुझे भी कोई मार देगा। तो सबसे पहले चहलगानी में जो बचे हुए कुछ थे सबको खत्म करवा दिया। खत्म करवाने के बाद इसने क्या किया कि दूसरा काम किया कि गया समाज में निकल करके देखा, देखा कि हम देखें जनता में क्या अभी क्या हो रहा है। तो जब बाहर गया जनता में तो देखा जनता उससे डर नहीं रही थी, कोई किसी से डर नहीं रहा है, कोई कोई मतलब ही नहीं। तो इसने जो किया, बलबन ने क्या किया कि बलबन ने फारसी सभ्यता भारत में ला दिया। फारसी सभ्यता क्यों लाया? आप जानते हैं कि यहाँ के लोग क्रूर हुआ करते थे, जो फारस के थे, यानी कि जो ईरान उरान के लोग पढ़े लिखे नहीं थे, क्रूरता की तरह कोई भी किसी चीज़ का पालन करते थे, वहां से लाया और इन पे थोप दिया। तो क्वेश्चन कई बार बनता है कि भारत में फारसी सभ्यता का उदय, चाहे फारसी सभ्यता को लाने वाला कौन था, तो सबसे पहले अगर फारसी सभ्यता को इंट्रोड्यूस किया तो इसने गियासुद्दीन बलबन, यानी बलबन ने किया, पहला काम इसने किया। दूसरा काम किया कि सजदा और पैबोस का पैबोस सिस्टम लागत दिया। सजदा का मतलब आप झूठ करके ऐसे लेट करके पूरा, जैसे शंकर जी के मंदिर में जा करके, हाँ किसी मंदिर में जा करके, मस्जिद मस्जिद में तो ऐसे नहीं, मस्जिद में तो ऐसे नमाज अदा करते हैं, तो मंदिर में जा करके जैसे दंडवत प्रणाम करते हैं, उसी तरह से अगर इससे कोई किसी को मिलना है तो दंडवत इस तरह से लेट करके प्रणाम करेगा, और कुछ कहना है, उससे बात करनी है, किसी तरह से अरज गरज अपनी कहनी है, तो क्या करना पड़ेगा कि उसके पैरों को चूम करके बात करनी पड़ेगी। तो सजदा और पैबोस, कई बार क्वेश्चन पूछा है कि सजदा और पैबोस किसने इंट्रोड्यूस किया था, तो बलबन ने किया था। अब देखिए बलबन ने एक सिक्का भी जारी किया जिसे बलबनी नाम दिया, अपनी अपना ही नाम दे दिया। फिर इसके बाद नवरोज त्यौहार इसने इंट्रोड्यूस किया, और ये कहाँ का था, फारस में मनाया जाता था, तो फारस का त्यौहार इसने नवरोज त्यौहार लाया। ये नौ दिन का होता था, नौ रोज यानी नौ दिन का, जैसे हमारे यहाँ नवरात्रे होती हैं हिंदू धर्म में, नवरात्रें होती हैं, नवरात्र में जागरण वागरण करते हैं, इसी तरह से वैसे रोजा भी होता है एक महीने का मुस्लिम में। तो ये नौ रोज का यानी नौ दिन का रोजा, या फिर जैसे भी इनका जो भी रहा हो, तो नौ दिन का एक त्यौहार लाया। लेकिन ये त्यौहार ज़्यादा दिन तक नहीं चला, मुगलों के बाद जैसे मुगल आए पंद्रह सौ छब्बीस में, मुगलों ने खत्म कर दिया। तो इसने ये किया। यहाँ से क्वेश्चन सजदा और पैबोस से बनता है। फारसी सभ्यता लाने वाला पहला यही था। हाँ, बलबनी सिक्का चलाया, बस यही सारे बनते हैं और कोई ज़्यादा यहाँ से क्वेश्चन नहीं बनते हैं। अब देखिए हमने कंप्लीट कर लिया। ये बलबन जो था, तो बलबन के समय आए सब मंगोल आक्रमण किए, बलबन को मार दिए, इसके बेटे को मार दिए। कुछ अंटू पंटू थे, कैकूबाद और कैमरून कैमरूगा, ये लोग बैठे दो साल तक कैसे भी चले ठेल ठाल के। लेकिन उसके बाद क्या करता है, ये खिलजी आ जाता है। खिलजी में आप जानते हैं खिलजी वंश का संस्था जो संस्थापक था या वो जलालुद्दीन खिलजी था। जलालुद्दीन खिलजी का भतीजा अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी आता है यहाँ से और कहता है कि मैं जा रहा हूँ भारत में। वो सोच रहा था कि मेरे चाचा जो हैं मेरे को गद्दी दे दें, तो ऐसे ही आता है, मंगोलों से लड़ाई करता है और इन दोनों को भी मार देता है। मारने के बाद क्या करता है, फिर उसका चाचा आता है बारह सौ नब्बे में और वो गद्दी पे बैठ जाता है और इस बेटे को देता नहीं, यानी भतीजे को खिल अलाउद्दीन खिलजी को गद्दी नहीं देता है। और छियानवे में ये जो है ठीक छः बाल छः साल के बाद इसको जलालुद्दीन को मार करके ये गद्दी बैठ जाता है। एक चीज़ और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वो क्या करता है, राजस्थान में एक मलिक कफूर नाम का ऐसे होता है, हिजड़ा होता है, जिसे वो खरीद करके लाता है हजार दिनार दे करके, इसलिए उसका हजार दिनारी भी नाम रख दिया था। मलिक कफूर को नायाब की संज्ञा भी दिया था। तो देखिए इसको हम याद करेंगे। देखिए यहाँ से गुलाम वंश में से क्वेश्चंस अगर ये जो देखा जाए कि गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश, लोधी वंश, ये वंश कैसे याद रखना है, तो आसान तरीका है दिल्ली सल्तनत याद रखने का कि या फिर सल्तनत काल। आप देखिए गुलाम से गुल पकड़िए, यहाँ हम लिख देते हैं गुल, ठीक है, गुल। यहाँ से खिलजी से खिले पकड़िए, तुगलक से तो पकड़िए, तो शब्द यहाँ से तुगलक पकड़ लीजिएगा। सैयद से सास बना लीजिए, सास, और लोधी को लो बना लीजिए। तो आपने एक शब्द बनाया, गुल खिले तो सांस लो, गुल खिले तो सांस लो। अभी आप जानते हैं कि मास्क लगा लगा करके सबको रहना है, अभी नहीं आपको हटाना है, अभी सांस भी नहीं लेनी, इसी में सांस लीजिए। कब लेंगे? जब गुल खिलेगा, ठीक है। अभी वायरस ही वायरस है, जब गुल खिलेगा तब। तो अब इसी तरह से याद रखें कि गुल खिले तो सांस लो, गुल से गुलाम वंश, खिले से खिलजी वंश, तो से तुगलक वंश, सांस से सैयद वंश और लो से लोधी वंश। ये पांचों वंश आपको याद हो जाएंगे।